अस्सलाम वालेकुम guys, hi everyone, welcome back to Sahar's channel. Hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, मेरे को रिसीव हुआ है कुर्ता और प्लाजो का सेट रिसीव होना था, बट रिसीव हुआ है सिर्फ और सिर्फ कुर्ता। और मेरे कुर्ते पे टैग लगा हुआ है। अगर आपके कुर्ते पे या product पे टैग नहीं है तो आप कैसे return कर सकते हैं वो भी मैं आपके साथ इस वीडियो में डिटेलली शेयर कर दूंगी। तो वीडियो को आखिरी तक देखना। वीडियो अगर समझ आए और हेल्पफुल लगे तो like and share, do subscribe. तो चलते हैं, ये है हमारा AJIO का ऐप एंड नीचे होम स्टोर अकाउंट्स है। यहाँ पे आने से पहले आपको सबसे पहले अपने product का दो इमेज क्लिक करके रखना है, जो कि आपका इमेज क्लियर हो। जैसे आप ये देख सकते हो, ऐसे कुछ इमेज क्लिक करके रखना है आपको product का। तो इस तरीके से आपको दो इमेज क्लिक करके रख लेना है। फिर हम चलते हैं अपने AJIO app पे और यहाँ पे नीचे होम स्टोर अकाउंट्स है, अकाउंट्स पे क्लिक करना है और ये जो पर्टिकुलर ऑर्डर है हम उसके पास जाएंगे, हमारे product के पास, और जो कि 339 है, जिस पे सिर्फ कुर्ता रिसीव हुआ, प्लाजो नहीं। तो अगर आपको टैग रिसीव नहीं होता है, सबसे पहले मैं वो बता दूं, अगर आपको टैग रिसीव नहीं होता है, आपको एक वाइट कलर का एस्टिमेटेड बिल रिसीव होता है, राइट। अगर आपको वो भी रिसीव नहीं होए तो करना क्या है, तो मैं सबसे पहले आपको एस्टिमेटेड बिल का कुछ शक्ल दिखा देती हूँ कि एग्जैक्टली ये कैसे दिखता है। तो ये कुछ इस तरीके से आता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए डब्ल्यू बी नंबर होता है, जैसे कि आप देख सकते हो। अगर आपको ये वाला रिसिप्ट रिसीव नहीं होता है तो आपको करना क्या है मैं वो बताती हूँ। आपके पास ना आपके पास टैग है, ना ही वो वाइट कलर का स्लिप है, तो यहाँ पे जो लिखा है ब्लू कलर में डाउनलोड इनवॉइस ट्रैक ऑर्डर के ऊपर, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और ये डाउनलोड इनवॉइस हो जाएगा आपके फ़ाइल में। आपके मोबाइल के सेटिंग के हिसाब से आपका फ़ाइल जहाँ होगा आपको वहाँ जाना होगा। मैं मेरे फ़ाइल में, मेरे मोबाइल में आपको फ़ाइल की तरफ लेके चलती हूँ। ये मेरे मोबाइल में कुछ इस तरीके से है। माई फाइल क्लिक करूँगी तो यहाँ पे डाउनलोड आएगा, ये वाले डाउनलोड पे क्लिक करना है और अभी अभी जो मैंने डाउनलोड करी हूँ ये बिल यहाँ पे आ जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करूँगी तो पूरा का पूरा एस्टिमेटेड बिल आएगा। सकते हो मैं ओपन कर ली हूँ, मेरा एड्रेस लेफ़्ट साइड में चले गया है और वो जो मैं बिल पहले जो दिखाई थी वाइट वाला, वो बिल अगर ना रिसीव हो तो आप अपने मोबाइल में इस तरीके से कर सकते हो, जो कि ए डब्ल्यू बी नंबर हमें यहाँ नीचे देखने को मिल रहा है nine double one nine three one double zero double three, तो जो कि वाइट पेपर में भी सेम था। तो अब हम चलते हैं हमारे AJIO app पे। तो ये मैं ऑर्डर के तरफ आ गई हूँ। तो अब हमें return और एक्सचेंज पे क्लिक करना है, फिर एड्रेस पे जाके प्रोसीड करना है।
ठीक है, फिर हम जाएंगे RETURN के पास एंड RETURN क्लिक कर देंगे। सेलेक्ट द रीज़न आएगा तो रॉन्ग आइटम शिप पे क्लिक करना है, ना कि size, colour, did not like the product, defective, damage, others, ये सब कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ रॉन्ग आइटम शिप क्लिक करना है। And select the sub reason जो कि ज़रूरी होता है। तो product not as displayed on website, please give the detail, तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ RETURN वेरिफिकेशन का कुछ इस तरीके से आ जाएगा। भी, अ, यहाँ पे आप फीडबैक भी लिख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो, वो क्लिक करेंगे व्यू कमेंट। तो यहाँ पे आप चाहो तो राइट भी कर सकते हो कि लिख सकते हो कि क्या है, प्लाजो MISSING लिख सकते हैं along with kurta, palazzo has to come but I received only kurta. Okay, आप अपने हिसाब से जो चाहिए आप लिख सकते हो। Okay, so please RETURN, okay fine, आप अपने हिसाब से लिख सकते हो। Along with kurta palazzo has to come but I received only kurta, अपने हिसाब से सेंटेंस फॉर्म करके आपको देना है। फिर यहाँ पे आपको आ जाएगा दो इमेज अपलोड करना है, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। मैंने दो इमेज पहले से क्लिक करके रखी हूँ जो कि पहले आपको शेयर करी थी। फ़ोटो पे जाऊँगी और दो क्लियर इमेज अटैच कर दूँगी, जैसे कि एक टैग के साथ है और एक कम्प्लीटली product पूरा दिख जाए। तो मैंने दोनों ये कर दी एंड product कोड आ गया यहाँ पे, तो ये ऑप्शनल होता है। अभी जैसे मेरे को टैग रिसीव हुआ है तो मैं स्कैन कर लूँगी। अगर टैग रिसीव नहीं होता है तो आपको जो पहले मैं बताई थी ए डब्ल्यू बी नंबर जो फाइल में था, तो आपको वो नंबर इस पर लिखना होगा। ओके, तो जो, अ, नंबर बताई थी नाइन डबल वन वो, तो अभी मैं है ना टैग स्कैन कर रही हूँ बिकॉज ऑलरेडी मेरे पास टैग मौजू-, मौजूद है। ओके, तो मेरा टैग स्कैन कर दी हूँ। तो अगर आपके पास टैग नहीं होता है तो ये जो don't have the product tag, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और ये है ना I receive the product without tag, आपको इसको क्लिक करना है। बट मेरे पास टैग है तो मैं इसको हटा रही हूँ। Okay, because I have tag मैं उसको हटा दी। आपके पास टैग नहीं है तो आपको उसको येस करना है और ये इंटू पे दबा देना है। ठीक है, ऊपर के दबा, फिर उसके बाद में ये हाईलाइट हो जाएगा रिक्वेस्ट वेरिफिकेशन, इस पर हम क्लिक कर लेंगे एंड फिर इसके बाद में बैंक डिटेल आ जाएगा और अपना, अम, AJIO wallet आपको जिस पे, अ, चाहिए, अगर आप चाहो तो AJIO wallet पे भी ये कर सकते हो या तो फिर बैंक डिटेल देके बैंक डिटेल पे कर सकते हो। तो मैं अकाउंट डिटेल पूरा देके फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि एग्जैक्टली कैसे दिखता है।
फिर है ना टैग इन टैग ऐसे कुछ आता है लास्ट वाला जो लाइन है ना, वो आपको सेलेक्ट करना है। भले आप AJIO wallet सेलेक्ट करो या बैंक वाला तो कुछ इस तरीके से आ गया। मैसेज भी मेरे को रिसीव हो गया है। Your return verification will be completed by seventeen of March your refund will be initiated once your return is verified तो अब आप मेरे को वेट कर रहा है कम से कम सेवनटीन मार्च तक, उसके पहले तक ये लोग जो भी है मैसेज के थ्रू बता देंगे, ठीक है? तो हम इस तरीके से RETURN कर सकते हैं जिस पे टैग ना हो। तो वीडियो अगर समझ आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और एक और बात जब ये एक्सेप्ट हो जाएगा, जब वो लोग रिसीव करके लेके जाएंगे, उसके बाद में भी कम से कम आठ से दस दिन लग जाता है वो लोग को वेरीफाई करके फिर अमाउंट डालने के लिए अपने अकाउंट पे। तो इसके लिए भी वो लोग मैसेज के थ्रू इंटरेक्ट करते हैं, आपको ऐप के ज़रिए से भी इंटरेक्शन हो जाएगा। तो होप आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए एंड आपका अमाउंट रिफंड हो जाए। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।